Assalamu alaikum to all my beautiful students. So welcome back to your own platform of Journey to MBBS. तो हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में ह्यूमन आई को अच्छी तरह से डिस्कस कर लिया था। स्ट्रक्चर ऑफ ह्यूमन आई हमने इसको डिस्कस किया है, इसकी लेयर्स को हमने अच्छी तरह से पढ़ा है, ठीक है। इसकी प्रोटेक्टिव लेयर कवरिंग को, इसके अंदर ये जो फ्लूइड है, ठीक है, उस फ्लूइड को कौन सिक्रीट करती है, ये सारी चीज़ें हमने अच्छी तरह से डिस्कस कर लिया है। आज हम मज़ीद इसमें और इंफॉर्मेशन ऐड करेंगे, तो आगे चलते हैं। तो ये हमारी एक आई है, ये हम अपने प्रीवियस लेक्चर में देख चुके हैं कि ये जो आई का ये जो वाइटिश पार्ट होता है इसको हम स्क्लेरा कहते हैं, ठीक है। और ये जो कलर्ड पार्ट है, किसी की ब्लैक होती है, किसी की ब्राउन, किसी की ग्रीन, किसी की, अ, लाइट पर्पल कलर की, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, इसको आयरस कहते हैं। आयरस का क-, फंक्शन क्या है, आयरस का काम ये है कि ये रेगुलेट करती है साइज, पीपल के साइज़ को, ठीक है। और पीपल कौन सा है, ये जो बीच में ये प्रेजेंट है छोटा सा, ठीक है, इसको पीपल कहते हैं। अच्छा, पीपल क्या करती है, पीपल का काम होता है hole for entry of light. Light जो, अ, पास होती है, ट्रेवल जो करती है, इसके अंदर से लाइट एंटर करती है, ठीक है, पीपल के अंदर से, ठीक। ओवरऑल तो कॉर्निया के अंदर से एंटर करती है, तो लेकिन ये जो होल है इसके अंदर से लाइट पास होती है, ठीक है। अच्छा, अब ये जो आयरस है ये पीपल के साइज़ को रेगुलेट किस तरह से करता है? आ, आपने देखा होगा कि जब हमारी आंखों पे अचानक से रोशनी आती है तो कैसे हम आंखों को छोटी कर लेते हैं, ठीक है। तो जब, अ, रोशनी में हम देख रहे होते हैं तब क्या कर रहे होते हैं, तब जो हमारी आयरस होती है वो रिलैक्स होती है। जब आयरस रिलैक्स होगी तो पीपल का साइज़ छोटा होगा, ठीक है। जब आयरस बिल्कुल रिलैक्स होगी तो पीपल का साइज़ छोटा होगा। और जब हम किसी चीज़ पे फोकस करते हैं या फिर जब हम अंधेरे में किसी चीज़ को देखने की कोशिश कर रहे होते हैं, देखा होगा आपने अंधेरे में कैसे हम आंखें फाड़ फाड़ के चल रहे होते हैं, तो अंधेरे में जब हम किसी चीज़ को देखने की कोशिश करते हैं या किसी चीज़ पे जब हम फोकस करते हैं तब हमारी आयरस कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है और कॉन्ट्रैक्ट करने से आयरस का साइज़ छोटा हो जाता है। जैसे ही आयरस का साइज़ छोटा हो जाएगा तो पीपल विल बी इंक्रीज, ठीक है, ये समझ आ गया। अब हम देखते हैं रेटिना को, ठीक है। तो रेटिना के अंदर तीन तरह के सेल्स प्रेजेंट होते हैं। तीन तरह के सेल्स कौन से, एक गैंग्लियोनिक सेल्स, दूसरे बायपोलर न्यूरॉन्स और तीसरे photo receptor cells. Bipolar neurons हमने पढ़ा था नर्वस, अ, जिसमें हम न्यूरॉन्स वगैरह को पढ़ रहे थे जिस चैप्टर में, ठीक है। बायपोलर न्यूरॉन्स कौन से होते हैं, जिसके अंदर, जिनके पास एक डेंड्रॉइड और एक एक्सॉन होती है, सही याद आ रहा है। और बायपोलर न्यूरॉन कहाँ पाई जाती है, सिर्फ हमारे ऑल्फैक्टरी लोब में और हमारे रेटिना के अंदर, सिर्फ ये दो जगह ये बायपोलर न्यूरॉन आपको मिलेंगे, ठीक। अच्छा, अब हमें डिस्कस करना है फोटो रिसेप्टर सेल्स को। फोटो रिसेप्टर सेल्स के अंदर दो तरह के मजीद प्रोटीन्स होते हैं, रॉड्स एंड कोन्स, ठीक।
ये रॉड्स एंड कोन्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक, इस पर हम बात करते हैं। तो ये जो हमारी रॉड और कोन है ये हमें देखने में मदद करती है। किस तरह? जो हमारी रॉड है ये हमें डिम लाइट में देखने में हेल्प करती है, ठीक है। डिम लाइट में जब हमें देखना तब कौन से ये प्रोटीन्स हमें देखने में मदद करते हैं? रॉड। और रॉड के अंदर कलर विजन नहीं होती इनके पास। रात में आपने देखा होगा कि आपको कलर इतनी अच्छी तरह से नहीं नज़र आ रहे होते हैं अंधेरे में, सही, कलर विजन इनके पास नहीं होती। और इनके प्रोटीन्स को कहते हैं रोडोप्सिन, ठीक है। और ये कलर किस तरह का कलर होता है इनका? विजुअल पर्पल कलर होता है इनका, ठीक। अब हम देखेंगे कोन्स को, तो ये जो कोन होते हैं ये हमें ब्राइट लाइट में देखने में मदद करते हैं, ठीक है। और इनके पास कलर विजन होती है। ब्राइट लाइट में आपने देखा है कि आपको हर कलर अच्छी तरह से नज़र आ रहा होता है, ठीक है। और इनके प्रोटीन को आयोडोप्सिन कहते हैं और इनका कलर वॉयलेट कलर होता है, रेडिश वॉयलेट कलर, ठीक है। अब हम देखेंगे Mechanism Of Vision, आखिर हम देखते किस तरह से, लाइट कहाँ पे आके गिरती है, कहाँ पे लाइट को आ, आना चाहिए एग्जैक्टली जिस पे हमारी विजन नॉर्मल कहलाए, ठीक है। और कौन-कौन से इसमें डिफेक्ट्स पाए जाते हैं, ठीक है, उन सब चीज़ों को हम अभी डिस्कस करेंगे। अच्छा, तो हमने जो रेटिना के सेल्स पढ़े, कितने सेल्स अभी अभी पढ़ के आ चुके हैं हम, तीन तरह के सेल्स, ठीक है, photo receptor cells, bipolar neurons और गैंग्लियोनिक न्यूरॉन्स, ठीक। अब जो हमारा येलो स्पॉट है, ये जो हमारा येलो स्पॉट है, ये कलर जो येलो कलर का आपको दिख रहा है, इसको हम येलो स्पॉट ही कहते हैं, ठीक है। इसके अंदर, इसके अंदर बाइपोलर न्यूरॉन्स और गैंग्लियोनिक सेल नहीं होते, इनके अंदर सिर्फ पाए जाते हैं रॉड एंड कोन सेल। इसके अंदर मैंने छोटा-छोटा आर और सी लिखा है, है ना, इसके अंदर पाए जाते हैं रॉड एंड कोन सेल, लेकिन कोन सेल सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं इनके अंदर, और इसकी वजह क्या है आगे चल के मैं बताऊंगी, ठीक है। तो ये जो बाइपोलर न्यूरॉन्स है और गैंग्लियोनिक सेल है, ये कहाँ पाया जाता है? अगर येलो स्पॉट पे ये नहीं है तो ये येलो स्पॉट पे नहीं है, लेकिन ये रेटिना के अंदर ये मौजूद है, ठीक है। इनकी लेयर्स रेटिना के अंदर प्रेजेंट होती है, लेकिन येलो स्पॉट के अंदर सिर्फ फोटो रिसेप्टर सेल्स प्रेजेंट है, क्योंकि वो फोटो रिसेप्टर सेल्स है, ठीक है। वो ही, अ, ये जो रॉड एंड कोन सेल है, यही तो विजन को रिफ्लेक्ट करते हैं, ठीक है। तो फिर हम देखते हैं ये सारी हमारी रियल, अ, लेयर्स हैं जो हम पीछे पढ़ चुके हैं, ठीक है। Tunica fibrosa, tunica pigmentosa, retina, ठीक है, या फिर ट्यूनिका नर्वोसा, सही। अब ये जो लाइट यहाँ से अंदर आई, ये जो कॉर्निया से लाइट अंदर आई लेंस को क्रॉस करते हुए, लाइट बिल्कुल यहाँ पे हमारी इस मैक्यूलर लूटिया के ऊपर आनी चाहिए, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पे लाइट आनी चाहिए हमारी। किस तरह से, इस डायग्राम में आप देखें, ये मैंने एक आई की डायग्राम बनाई हुई है, ये, ये हमारा येलो स्पॉट है, मीन्स हमारी मैक्यूलर लूटिया है। ये यहाँ से लाइट अंदर आई, ठीक है, बिल्कुल अंदर आके ये अगर येलो स्पॉट पे आती है, येलो स्पॉट पे अगर ये फोकस करती है, तो ये कौन सी विजन है, अब बिल्कुल नॉर्मल विजन है ये, ठीक है? ना इनकी दूर की नज़र कमज़ोर है, ना करीब की, ये बिल्कुल नॉर्मल विजन है, अगर येलो स्पॉट पे लाइट आ रही है, ठीक है? और एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात, यहाँ से जो नर्व निकल रहे हैं, कौन से नर्व है? ऑप्टिक नर्व्स। हमने हमारे बारह क्रेनियल नर्व्स पढ़े थे हमने, तो उसमें से जो नंबर टू पे हमारे पास थी हमारी ऑप्टिक नर्व्स, यहाँ पे कौन सी है? हमारी ऑप्टिक नर्व्स है, ठीक है, जो कि स्टिमुलेट्स को कैरी करती है, फिर उसको ब्रेन तक पहुँचाती है। ये सारा प्रोसेस हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो तो अब हम समझेंगे बायोकेमिकल इवेंट्स को, ठीक है। बायोकेमिकल इवेंट्स में आखिर हो क्या रहा है? केमिकल चेंजेस हो रही है, ठीक है, प्रोटीन्स टूट रहे हैं, वापस वो प्रोटीन्स बन रहे हैं, उनकी रीजनरेशन हो रही है वापस। तो हम किस तरह से देख रहे हैं, किस तरह से आ, इन सब चीज़ों ने हमारे देखने को पॉसिबल बनाया है, तो उस चीज़ को हम अभी स्टडी करेंगे कि बायोकेमिकल्स इवेंट्स किस तरह से यहाँ पे हो रहे हैं, ठीक है। बायोकेमिकल इवेंट्स अकर्स करती हैं, किस करती क्या है ये, आखिर क्या करती है ये? Light brings chemical changes in visual pigments, ठीक है। तो ये सब कैसे केमिकल चेंजेस होंगे वो सब हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। तो सबसे पहले कोई भी विजुअल पिगमेंट दो चीज़ों का बना होता है, ठीक है। किन दो चीज़ों का बना होता है? एक जिसको हम कहते हैं एल्डिहाइड, ठीक है, जिसको हम रेटिनल भी कहते हैं, एक इसका बना होता है, दूसरा प्रोटीन होता है जिसको हम ऑप्सिन कहते हैं। इन दो चीज़ों से मिलकर कोई भी विजुअल पिगमेंट बनता है, ठीक है। अब इसके लिए विटामिन ए बहुत ज़रूरी है, सही। अब जैसे कि आपने सुना होगा कि कहा जाता है कि विटामिन ए की डेफिशिएंसी से भी नाइट ब्लाइंडनेस हो सकती है, ठीक है। और विटामिन ए क्यों ज़रूरी है? विटामिन ए का जो प्रोटीन है उसका नाम क्या होता है? रेटिनॉल अल्कोहलिक होता है। और ये प्रोटीन बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि इसकी ऑक्सीडेशन से ही बनता है हमारा रेटिनल, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं फोटो रिसेप्टर सेल को। तो पीछे हम पढ़ के आ चुके हैं फोटो रिसेप्टर सेल्स के अंदर रॉड्स प्रेजेंट है और कोन्स प्रेजेंट है। अच्छा, कोन किन थ्री कलर को डिफाइन करता है, रिप्रेजेंट करता है? रेड, ग्रीन और ब्लू को, ठीक है। तो चलिए पहले रॉड्स को डिस्कस करते हैं। तो रॉड्स के प्रोटीन को क्या कहते हैं? रोडोप्सिन कहते हैं, ठीक है। तो ये रोडोप्सिन, रोडोप्सिन के अंदर रेटिनल और इसका जो प्रोटीन है उसको हम क्या कहते हैं? स्कोप स्कॉप्सिन, सॉरी स्कोटॉप्सिन, ठीक है। तो ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं? ये मिलके बनाते हैं रोडोप्सिन, ठीक है। अच्छा, रोडोप्सिन रात में देखने में मदद करता है, ये आपको किस तरह से याद रखना है? आर से रॉड्स है, ठीक है, और आर से रात है, ठीक है। इस तरह आप इसको याद रख सकते हैं कि रॉड्स ये वाले जो सेल्स होते हैं वो रात में आपको देखने में मदद करते हैं। तो जब आप अंधेरे रोशनी से, जब आप बाहर धूप से या रोशनी से अचानक से कमरे में जाते हैं तो आपने देखा होगा कि आपको कुछ नज़र नहीं आ रहा होता, आप यहाँ वहाँ ठोकरें खा रहे होते हैं, है ना। तो ऐसा क्यों होता है? जब आप रोशनी में होते हैं, डे लाइट पे होते हैं, आ, तो होता क्या है बेसिकली आपका ये जो ये जो रोडोप्सिन है, इस रोडोप्सिन को तोड़ दिया जाता है, ठीक है? इस रोडोप्सिन को तोड़ दिया जाता है, ये रोडोप्सिन आपका टूट चुका हुआ होता है। तो आप जब रोशनी से अंधेरे में जाते हैं तो अचानक से आपको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा होता, ठीक है? वो इसलिए नहीं आ रहा होता क्योंकि आपका ये जो रोडोप्सिन है ये अभी टूटा हुआ है। आपको थोड़ी देर बाद बिल्कुल नज़र आना शुरू हो जाता है, वो इसलिए नज़र आना शुरू हो जाता है क्योंकि वो उस थोड़ी देर के अंदर ये रोडोप्सिन आपका दोबारा से बन जाता है, इसकी रीजनरेशन हो जाती है वापस से, ठीक है? समझ आया आपको? तो ये जो कोन सेल है ये आपको रोशनी में देखने में मदद करते हैं और इसके प्रोटीन को क्या कहते हैं? आयोडोप्सिन कहते हैं, ठीक है? और इसको भी किसने बनाया है? रेटिनल ने, और प्लस इसके सेल को क्या कहते हैं? फोटोप्सिन। इन दोनों ने मिलके क्या बनाया? आयोडोप्सिन बनाया है, ठीक है, जो आपको दिन में देखने में मदद देता है। तो ये केमिकल चेंजेस हो किस तरह से रहे हैं? तो ये रोडोप्सिन जिस जो टूटा था वो किस तरह से टूटा था? ये रोडोप्सिन इन्हीं कंपोनेंट में टूटता है और वापस इन्हीं कंपोनेंट से दोबारा बनता है। तो रोडोप्सिन टूटा था, इसके टूटने को क्या कहेंगे? ब्लीचिंग कहेंगे। ब्राइट लाइट पे जब आप गए तो आपका रोडोप्सिन टूट गया, उसके टूटने को हमने कहा ब्लीचिंग। तो किस में टूटा वो? रेटिनल में, और किस पे टूटा वो? स्कोटॉप्सिन में, ठीक है। तो वापस जब आप आ, अंधेरे में गए, जब थोड़ी देर बाद आपको नज़र आना शुरू हुआ तो ये वापस आपका ये रोडोप्सिन बनना शुरू हो गया। तो ये वापस किस तरह से बनेगा? वापस ये रेटिनल प्लस प्लस स्कोटॉप्सिन दोबारा से आपका रीजनरेशन होना शुरू होगा डिम लाइट में, और वो दोबारा से रीजनरेशन होकर रोडोप्सिन बना देगा, ठीक है। अच्छा, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको अंधेरे से डर लगता है, तो उन लोगों को क्या कहते हैं? स्कोटोफोबिया कहते हैं। किसी को रोशनी से डर लगता है तो उसको क्या कहते हैं? फोटोफोबिया कहते हैं। अब ये डरना वैसा डरना नहीं है जो बच्चों को डर लगता है थोड़े बहुत अंधेरे से, ये वो वाला डरना है कि शदीद हद तक उनको अंधेरे से डर लगता है, इतना कि वो आ, पागलपन के हद तक हो जाता है, ठीक है। तो वो होता है फोबिया, ठीक है। तो जिनको अंधेरे से डर लगता है उनको स्कोटोफोबिया, ठीक है। जिनको रोशनी से डर लगता है उनको फोटोफोबिया कहते हैं। अब हम विजन की बात करते हैं। मायोपिया, मायोपिया किसको कहते हैं? नियर साइडनेस। नियर साइडनेस में हो क्या रहा है आखिर? नियर साइडनेस में आपकी करीब की नज़र बिल्कुल ठीक है, नियर विजन नॉर्मल है, ठीक है। लाइट नियर विजन में किस में फोकस कर रही है? फोकस ऑन येलो स्पॉट, ठीक है। लेकिन दूर की नज़र आपकी कमज़ोर है, ठीक है। डिस्टेंट विजन आपकी ब्लर्ड है, ठीक है। तो उसमें आखिर होता क्या है? तो ये आपकी मायोपिया वाली एक डायग्राम है जिसमें आपकी क्या है, दूर की नज़र कमज़ोर है। तो उसमें क्या होगी, जो आपकी लाइट है वो आपके येलो स्पॉट से पहले, येलो स्पॉट के पहले पड़ेगी लाइट, ठीक है। येलो स्पॉट पे बिल्कुल नहीं आ रही, उसके सामने आ रही है लाइट, ठीक है। तो अब उसको हम क्या करते हैं, उसको करेक्ट किससे करते हैं? कनकेव लेंस से करेक्ट करते हैं, ठीक है। कनकेव लेंस से वो क्या करते हैं, लाइट को फोकस करते हैं आपके येलो स्पॉट पे, ठीक।
अब देखते हैं हाइपर मायोपिया। हाइपर मायोपिया में क्या हो रहा है, फार साइडनेस हो रही है। इसमें क्या होता है, डिस्टेंस विजन बिल्कुल ठीक है, डिस्टेंस विजन में इमेज कहाँ जा रही है, आपके येलो स्पॉट पे जा रही है, ठीक है। करीब की नज़र कमज़ोर है, नियर विजन ब्लर्ड है, ठीक है। तो ये डायग्राम है। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो लाइट है आपकी मैक्यूलर लूटिया के पीछे आ रही है, ठीक है, मैक्यूलर लूटिया के पीछे आ रही है, behind the retina light focus कर रही है, ठीक है। तो उसको किससे करेक्ट किया जाता है, कनकेव लेंस से उसको करेक्ट किया जाता है, सॉरी कन्वेक्स लेंस से उसको करेक्ट किया जाता है, ठीक है। कन्वेक्स लेंस से मैकुलर लूटिया पे बिल्कुल लाइट फोकस करेगी, ठीक है। एक और कंडीशन आती है हमारे पास मायोपिया और हाइपर मायोपिया के अलावा, जिसको हम क्या कहते हैं, एस्टिग्मेटिज्म कहते हैं इसको हम, ठीक है। अब ये क्या होता है, इसमें आपकी आ, दूर की नज़र भी ब्लर्ड होती है और करीब की नज़र भी ब्लर्ड होती है। ये क्यों होता है, ये कॉर्निया की वजह से होती है, होता है, कॉर्निया कर्वेचर की वजह से होता है ये, ठीक है। अब उसको किस तरह से करेक्ट किया जाता है, उसके लिए एक स्पेशल लेंस आता है जिसको हम क्या कहते हैं, सिलेंड्रिकल लेंस कहते हैं, ठीक है। उसके ज़रिए से इस विजन को करेक्ट किया जाता है। तो उम्मीद है आपको आज का लेक्चर समझ आ गया होगा। अगर आपको आप आज का लेक्चर समझ आया तो उसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।